नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो आज की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है कि हिमाचल प्रदेश में एक दिन में छः नए कोरोना मरीज और कोरोना से 10 लोगों की मौत हुई है। तो कहाँ के लोगों की मौत हुई है और कहाँ से कितने केस आए हैं, इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को जो है शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आप कि हिमाचल में कोरोना से 10 की मौत, प्रदेश भर में जो है छः नए संक्रमित मामले जो हैं आए हैं। तो हिमाचल प्रदेश में रविवार को कोरोना से 10 मरीजों की मौत हुई है। नेर चौक मेडिकल कॉलेज में रविवार को कोरोना से चार की मौत हो गई। मनाली की 70 वर्षीय बुजुर्ग संक्रमित महिला, हमीरपुर के भोरंज निवासी सत्तर वर्षीय संक्रमित, कुल्लू के तेकी बेहड़ निवासी छप्पन वर्षीय संक्रमित और कुल्लू के त्रगली निवासी सैंतालीस वर्षीय संक्रमित ने दम तोड़ दिया। शिमला की आई आईजीएमसी अस्पताल में तीन मरीजों की कोरोना से मौत हो गई। सुंदरनगर निवासी बावन वर्षीय महिला, निरमंड कुल्लू निवासी इक्यावन वर्षीय संक्रमित व्यक्ति और चौवन वर्षीय एक अन्य संक्रमित की भी मौत हुई है। चंबा जिले के 50 वर्षीय व्यक्ति की कोरोना से टांडा में उपचार के दौरान मौत हो गई। कांगड़ा जिले में पालमपुर और देहरा के दो कोरोना संक्रमितों की मौत हुई है। कुल्लू की उनहत्तर वर्षीय संक्रमित बुजुर्ग महिला की मोहाली में मौत हुई है। क्षेत्रीय अस्पताल कुल्लू में बुजुर्ग महिला की कोविड टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी। प्रदेश भर में रविवार को छः कोरोना पॉजिटिव मामले आए हैं। शिमला में 132, जिसमें कुल्लू में 120, मंडी में एक सौ सतारह, कांगड़ा में उनासी, सोलन में जो है वो छियासठ मामले, हमीरपुर में छत्तीस, किन्नौर में तैंतीस, बिलासपुर में अट्ठाईस, लाहौल स्पीति में सतारह, चंबा में दस और सिरमौर में कोरोना के पाँच नए मामले आए हैं। इस प्रकार एक दिन में छः सौ तरतालीस नए कोरोना मरीज और कोरोना से दस लोगों की मौत हुई है। तो दोस्तों, ये थी अभी की आज की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all H P notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।